हेलो स्टूडेंट, आज हम लोग क्लास 11 का math chapter 4 principle of mathematical induction exercise 4.1 का क्वेश्चन नंबर आज हम लोग 7 देखेंगे। तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर 7 हम लोग क्या कह रहा है। One into three plus three into five plus five into seven plus dot dot plus two n minus one into two n plus one equal to हम लोग क्या एन ब्रैकेट में four n square plus six n minus one upon में थ्री। तो चलिए देखते हैं इसको सॉल्व करते हैं, कैसे सॉल्व करेंगे। सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, लेट पी ऑफ एन क्या हो जाएगा हम लोग का one into three plus three into five plus five into seven plus dot dot plus two n minus one फिर two n plus one equal to क्या हो जाएगा एन, यहाँ पे क्या हो जाएगा four n square plus six n minus one upon में थ्री। अब यहाँ पे देखते हैं क्या हो जाएगा, स्टेप वन, स्टेप वन में हम लोग क्या करेंगे, four n equal to one, four n equal to one put करेंगे, यानी कि हम लोग n, n equal to one मतलब फर्स्ट टर्म के लिए देखते हैं। तो फर्स्ट टर्म यहाँ से भी देख सकते हैं वन, वन इंटू थ्री कितना हो जाएगा, वन इंटू थ्री थ्री हो जाएगा, या तो आप यहाँ पे भी एन के प्लेस में वन पुट कर सकते हैं। तो यहाँ पे पुट करेगा तो भी थ्री ही आएगा, आप इसको सॉल्व करके देख सकते हैं। तो हो सकता है आपके टीचर यहाँ पे पुट करने बताए, यहाँ से बताए, कोई दिक्कत नहीं है। अब यहाँ पे देखें तो एल एच एस कितना आ जाएगा हम लोग का, एल एच एस कितना आ जाएगा, वन इंटू थ्री कितना आ जाएगा, थ्री आ जाएगा, वन इंटू थ्री थ्री आ जाएगा। अब आर एच एस देखते हैं, हम लोग यहाँ पे वन पुट करेंगे, एन के प्लेस में वन, ठीक है, वन एन के प्लेस में वन पुट करेंगे, सॉरी यहाँ पे माइनस है, माइनस वन अपॉन में थ्री, तो क्या हो जाएगा, ये माइनस है ना, यहाँ पे हो जाएगा फोर, देखिए मल्टीप्लाई करेंगे फोर ही आएगा ना, इसको सॉल्व करेंगे तो फोर ही आएगा, वन का स्क्वायर वन, वन से मल्टीप्लाई करेंगे फोर से तो फोर ही आएगा, प्लस सिक्स वन जा सिक्स माइनस वन अपॉन में थ्री, क्या हो जाएगा यहाँ पे सॉल्व करेंगे तो ये टेन हो जाएगा, टेन में से वन माइनस करेंगे तो नाइन अपॉन में थ्री, मल्टीप्लाई वन था ना, मल्टीप्लाई कर देगा तो उतना ही आएगा, थ्री वन जा थ्री, थ्री थ्री जा नाइन, कितना आ गया three, which is true. L H three R H S भी थ्री आया हम लोग का। अब यहाँ पे देखते हैं step two, P of k is true for n equal to k. हम लोग क्या चीज़ देख रहे हैं, हम लोग यहाँ पे देख रहे हैं P of k is true for n equal to k. अब हम लोग एन के प्लेस में के रख रहे हैं, यहाँ पे क्या करेंगे, पी ऑफ के हो जाएगा इक्वल टू क्या हो जाएगा, one into three plus three into five plus five into seven plus dot dot plus यहाँ पे क्या हो जाएगा हम लोग का, यहाँ पे एन के प्लेस में के, फिर टू के प्लस वन, यहाँ पे एन के प्लेस में के ना। अब यहाँ पे देखिए एन के, एन के प्लेस में के, यहाँ पे क्या हो जाएगा four k square plus six k minus one upon में थ्री।
अब हम लोग यहाँ पे देखते हैं, यहाँ पे क्या हो जाएगा, अगर हम लोग का एन इक्वल टू के के लिए क्या है, ट्रू है, n equal to n equal to k के लिए सही है, तो हम लोग का जो स्टेप थ्री है वो हम लोग को क्या प्रूव करना पड़ेगा, तो कि हम लोग का जो के प्लस वन है वो भी क्या होगा, ट्रू होगा। अगर के के लिए ट्रू है तो के प्लस वन के लिए भी ट्रू होगा। तो यहाँ पे हम लोग लिख देंगे proof that P of k plus one is also true, is also true, ये हम लोग को प्रूव करना है। तो चलिए देखते हैं हम लोग कैसे करेंगे। P of k plus one equal to क्या आ जाएगा, one in one into three plus three into five plus five into seven plus dot dot plus यहाँ पे क्या हो जाएगा, टू ब्रैकेट में क्या आ जाएगा, के प्लस वन माइनस वन, और यहाँ पे क्या आ जाएगा, two k plus one plus one. अब यहाँ पे हम लोग यहाँ नीचे थोड़ा समय कर दे, यहाँ पे क्या आ जाएगा, के प्लस वन फोर, यहाँ पे के प्लस वन का whole square plus six k plus one minus one upon में क्या हो जाएगा, थ्री हो जाएगा। अब, अब इसको चलिए देखते हैं, थोड़ा सॉल्व कर लेते हैं, या तो चलिए नेक्स्ट पेज में देखते हैं, यहाँ पे थोड़ा क्या होगा, प्लेस कम हो रहा है, तो चलिए हम लोग यहाँ पे देखते हैं। तो यहाँ पे मैं आपके लिए लिख देता हूँ P of k plus one equal to क्या हो जाएगा, देखिए इसको पहले लिख देता हूँ मैं, यहाँ पे चलिए एक बार समझा देता हूँ मैं, यहाँ पे एक चीज़ आपको समझा देता हूँ मैं, क्या हो जाएगा देखिए। अब हम लोग क्या करेंगे, इसके, इसके पहले का टर्म देखिए क्या है, देखिए क्या था, फाइव इंटू सेवन था, इसके पहले क्या है थ्री इंटू फाइव, फिर इसके पहले क्या है वन इंटू थ्री, यानी कि देखिए इसमें भी टू कम है, इसमें भी टू कम है, वही है, इसमें भी फिर इधर टू कम था, इसमें भी टू कम था, देखिए सेवन था तो फाइव हुआ, फाइव था तो थ्री हुआ, फाइव है तो थ्री है, थ्री है तो यहाँ पे वन है, तो हम लोग का टू टू का ये हुआ है। तो यहाँ पे हम लोग पहले लिख देते हैं one into three plus three into five plus five into seven plus dot. अब यहाँ पे देखते हैं, अब इनके पहले क्या आएगा, देखिए अब इसको सॉल्व करेंगे ना, अब इसको सॉल्व करेंगे तो हम लोग का क्या आएगा, देखिए पहले इसको देखते हैं तो क्या आएगा हम लोग का टू के प्लस टू माइनस वन, तो यहाँ पे टू के तो ये हो जाएगा, अब यहाँ पे प्लस टू है माइनस टू कितना हो जाएगा, यहाँ पे प्लस वन आ जाएगा, टू के प्लस वन, टू के प्लस वन, तो इसके पहले वाला क्या होगा, टू के प्लस वन के पहले वाला, इसके पहले क्या होगा, टू माइनस करना ना, क्योंकि हम लोग को टू टू माइनस होते जा रहा है, तो टू माइनस करेंगे तो क्या हो जाएगा हम लोग का यहाँ पे टू के माइनस वन आ जाएगा। अगर आपको समझ में नहीं आ रहा है तो मैं आपके लिए यहाँ पे छोटा सा करके समझा देता हूँ मैं आपको। देखिए इसको सॉल्व करेंगे तो क्या होगा, टू के प्लस टू फिर माइनस वन, ये कितना हो जाएगा टू के प्लस यहाँ पे कितना आ जाएगा, सॉल्व करेंगे तो वन, ठीक है, इस तरीके से है। तो अब इसमें टू माइनस करना पड़ेगा, देखिए शुरू वाला ले रहे हैं तो टू माइनस करेंगे तो टू कम था, तो टू के प्लस वन माइनस टू, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, देखिए टू के यहाँ पे सॉल्व करेंगे तो माइनस वन आ जाएगा, ये आ गया। तो हम लोग इसको लिख देंगे टू के माइनस वन। अब इसके पहले, इसके भी देखिए, इसके पहले सॉल्व इसको करेंगे तो क्या हो जाएगा, देखिए यहाँ पे देखिए टू के प्लस यहाँ पे क्या हो जाएगा टू हो जाएगा, यहाँ पे वन, तो टू के प्लस कितना होगा टू और वन थ्री हो जाएगा। तो अब यहाँ पे इस तरीके से आ गया टू के प्लस थ्री, ठीक है, इसको सॉल्व करेंगे तो इतना आ जाएगा टू के और यहाँ पे टू होगा, यहाँ पे वन, तो टू और वन थ्री हो जाएगा, मैं डायरेक्ट कर रहा हूँ ना। अब इसमें क्या करेंगे, टू माइनस करेंगे तो कितना आ जाएगा, टू के प्लस वन, क्या आ जाएगा, टू के प्लस वन आ जाएगा, इतना आ जाएगा टू के प्लस वन। ये मैं आपको समझाने के लिए इतना कर रहा हूँ, अदरवाइज आप इसके पहले वाला टर्म हमेशा ये आता है ना, याद रखिएगा। मैंने आपको ऐसा शॉर्ट बता दिया, लेकिन अगर आपसे कोई पूछे तो आपको ऐसे करके बताना पड़ेगा। अब चलिए हम लोग क्या करेंगे, अब हम लोग इसको लिख लेंगे। क्या है हम लोग का, मैं आपको लिख देता हूँ प्लस टू ब्रैकेट में के प्लस वन माइनस वन, फिर यहाँ पे क्या हो जाएगा हम लोग का टू के प्लस के प्लस वन प्लस वन। अब यहाँ पे इक्वल टू के साइड वाला मैं आपके लिए लिख देता हूँ इस तरफ, यहाँ पे मैं लिख दे रहा हूँ क्या हो जाएगा के प्लस वन, अब यहाँ पे क्या हो जाएगा फोर के प्लस वन का होल स्क्वायर प्लस सिक्स, यहाँ पे के प्लस वन और यहाँ पे माइनस वन अपॉन में कितना आ जाएगा थ्री। अब चलिए इसको सॉल्व करते हैं, तो क्या हो जाएगा हम लोग का यहाँ पे पी ऑफ के प्लस वन कितना आ जाएगा हम लोग का one into three plus three into five plus five into seven plus dot dot plus यहाँ पे क्या हो जाएगा हम लोग का, सॉरी सॉरी यहाँ पे हम लोग पुट कर देते हैं वैल्यू ना। देखिए यहाँ से लेके यहाँ तक, यहाँ से लेके यहाँ तक क्या चीज़ है, यहाँ से लेके यहाँ तक यही है, किसके इक्वल है, इसके इक्वल है, तो हम लोग इसको लिख देते हैं, इसको लिख देते हैं हम लोग के फोर के स्क्वायर प्लस सिक्स के माइनस वन अपॉन में थ्री। यही यहाँ से लेके यहाँ तक वही चीज़ था जो हम लोग को दिया था, यहाँ से यहाँ तक है, किसके इक्वल है, इसके इक्वल था, हम लोग ने लिख दिया, यहाँ से लेके यहाँ तक इक्वल था। अब जो बचा उसको लिख देते हैं, यहाँ पे क्या बच रहा है हम लोग का टू ब्रैकेट में के प्लस वन माइनस वन, फिर यहाँ पे टू ब्रैकेट में के प्लस वन प्लस वन। अब यहाँ पे देखेंगे इक्वल टू मैं थोड़ा नीचे दे दे रहा हूँ ताकि सॉल्व करने में आसानी हो, कोई कन्फ्यूज़न ना हो। अब चलिए इसको सॉल्व करेंगे तो यहाँ पे क्या होगा, देखिए इसको सॉल्व करते हैं के प्लस वन, अब यहाँ पे क्या हो जाएगा देखिए फोर, यहाँ पे क्या हो जाएगा के स्क्वायर प्लस वन, वन का स्क्वायर वन हो जाएगा प्लस टू के हो जाएगा, यही चीज़ होगा। फिर क्या होगा प्लस यहाँ पे कितना हो जाएगा हम लोग का सिक्स के प्लस सिक्स, सिक्स के, सिक्स को के से सिक्स के, सिक्स को वन से सिक्स माइनस वन हो जाएगा, अपॉन में क्या हो जाएगा ये, ये वाला थ्री आ जाएगा। ये पूरा का डिवाइड है ना। अब यहाँ पे देखेंगे हम लोग क्या है, अब हम लोग क्या करेंगे यहाँ इसको पहले थोड़ा सॉल्व कर लेते तो क्या हो जाएगा यहाँ पे पहले इसको लिख लेते के फोर के स्क्वायर प्लस सिक्स के माइनस वन। अब यहाँ पे इसको सॉल्व करेंगे तो क्या आएगा प्लस यहाँ पे टू के प्लस टू माइनस वन और ये, ये क्या आ जाएगा टू के प्लस टू प्लस वन, ये इस तरीके से आ जाएगा। अब यहाँ पे थोड़ा सॉल्व करेंगे क्या हो जाएगा के प्लस वन और यहाँ पे क्या हो जाएगा देखिए मल्टीप्लाई कर देंगे तो मल्टीप्लाई कर देंगे तो क्या आ जाएगा हम लोग का फोर के स्क्वायर प्लस फोर प्लस फोर टू ज़ा एट के और यहाँ पे क्या आ जाएगा प्लस सिक्स के, आप देखिए six plus six minus one है, कितना आ जाएगा प्लस फाइव आ जाएगा अपॉन में थ्री। इसको सॉल्व, इसको भी हम लोग ने सॉल्व कर दिया।
अब देखते हैं, अब हम लोग आगे देखेंगे, अब हम लोग आगे देखेंगे, यहाँ पे प्लस साइन था ना, अब हम लोग यहाँ पे देखेंगे ये अलग था ना, ये पूरा इसके साथ में है ना, ये दोनों साथ में है ना, इसको अलग ब्रैकेट में कर देते हैं ताकि कन्फ्यूज़न ना हो। अब यहाँ पे देखेंगे, यहाँ पे थ्री छूट रहा है ना, अब एलसीएम ले लेते हैं, इसको क्या हो जाएगा के, यहाँ पे four k square plus six k minus one, यहाँ पे देखिए क्या हो जाएगा प्लस थ्री हो जाएगा, एलसीएम ले लेते हैं ना, ठीक है, थ्री एलसीएम ले लेते हैं। यहाँ पे क्या हो जाएगा टू के, टू के, फिर यहाँ पे कितना हो जाएगा प्लस वन, और यहाँ पे क्या हो जाएगा two k plus three equal to, अब यहाँ पे सॉल्व करेंगे के प्लस वन, ये अलग ब्रैकेट था, इधर अंदर अलग ब्रैकेट चल रहा है, तो क्या हो जाएगा देखिए यहाँ पे, यहाँ पे हम लोग का हो जाएगा four k square plus four और फोर और सिक्स कितना हो जाएगा हम लोग का, फोर और सॉरी एट, एट के और सिक्स के कितना हो जाएगा हम लोग का फोर्टीन के, फिर फो, फोर और प्लस फाइव कितना हो जाएगा नाइन हो जाएगा। अब अपॉन में थ्री चल रहा है, हम लोग को इसको इसके इक्वल लाना है ना, तो चलिए देखते हैं हम लोग कैसे करेंगे। अब यहाँ पे हम लोग मल्टीप्लाई कर देंगे तो क्या हो जाएगा फोर के क्यूब प्लस कितना हो जाएगा यहाँ पे सिक्स के स्क्वायर माइनस के, यहाँ पे क्या होगा प्लस, यहाँ पे क्या हो जाएगा सिक्स के प्लस थ्री वन जा थ्री, फिर यहाँ पे क्या हो जाएगा हम लोग का, यहाँ पे हम लोग का पहले हम लोग एक काम करते हैं ऐसे करते हैं, इन, दो, इन दोनों को पहले सॉल्व कर लेते हैं, फिर थ्री से मल्टीप्लाई कर देते हैं। Four k cube plus six k square minus k plus three, इसको मल्टीप्लाई कर देते हैं। फोर के को टू, सॉरी टू को के, टू के को टू के से करेंगे तो फोर के स्क्वायर, फिर टू के को थ्री से करेंगे तो सिक्स के, फिर वन को टू के से तो टू के, फिर वन को थ्री से करेंगे तो थ्री, अपॉन में कितना आ जाएगा थ्री। ये हम लोग को प्रूफ करना है ना, अब मैं इसको नहीं लिख रहा हूँ। अब यहाँ पे देखिए क्या होगा, four k cube plus six k square minus k, यहाँ पे क्या हो जाएगा सॉल्व करेंगे तो इसको twelve k square plus eighteen k plus six k plus nine upon में थ्री। अब इसको सॉल्व करेंगे, अब इसको सॉल्व कर सॉल्व करेंगे कितना हो जाएगा देखिए फोर के क्यूब यहाँ पे ट्वेल्व के स्क्वायर है, तो पहले फोर के क्यूब है तो इसको लिख देते हैं हम लोग, क्या लिख देंगे यहाँ पे, यहाँ पे फोर के क्यूब, फिर क्या हो जाएगा हम लोग का plus plus into plus plus हो जाएगा। यहाँ पे देखेंगे क्या है सिक्स के स्क्वायर और यहाँ पे ट्वेल्व के स्क्वायर कितना हो जाएगा हम लोग का एटीन, एटीन के स्क्वायर हो जाएगा, एटीन के स्क्वायर हो जाएगा। फिर यहाँ पे देखिए एटीन के है, यहाँ पे माइनस के है, तो कितना हो जाएगा इसको सॉल्व करेंगे तो हम लोग यहाँ पे हो जाएगा हम लोग का प्लस और यहाँ पे ये के भी है ना, पहले इन दोनों को ऐड कर लेंगे, इन दोनों को ऐड कर लेंगे कितना हो जाएगा? 18 और 6 कितना हो जाएगा? हम लोग का ये 24 हो जाएगा 24 में इस के को माइनस करेंगे तो कितना आ जाएगा? 23 के आ जाएगा, ठीक है। फिर यहाँ पे प्लस नाइन अपॉन में थ्री, ये हम लोग का आ रहा है। थोड़ा सा यहाँ पे इसको भी सॉल्व कर लेते हैं, यहाँ पे इसको मल्टीप्लाई कर देते हैं, क्या हो जाएगा? मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, इसी यही जगह मैं कर दे रहा हूँ, यहीं पर के, यहाँ पे फोर के क्यूब, फिर इसको करेंगे इससे तो कितना हो जाएगा हम लोग का, के को फिर फोर्टीन से करेंगे तो कितना हो जाएगा हम लोग का, फोर्टीन के हम लोग क्या हो जाएगा, फोर्टीन के स्क्वायर, फिर के से किसको करेंगे, नाइन को, कितना हो जाएगा नाइन के प्लस वन को फोर से करेंगे तो फोर के स्क्वायर, फिर प्लस यहाँ पे क्या हो जाएगा हम लोग का फोर, वन को फोर्टीन के से तो फोर्टीन के प्लस वन को नाइन से तो नाइन अपॉन में थ्री। चलिए यहाँ पे सॉल्व कर देते हैं थोड़ा सा, अब आ जाएगा फोर के क्यूब, फिर क्या हो जाएगा देखिए प्लस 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 करेंगे फोर्टीन के प्लस फोर कितना हो जाएगा एटीन के स्क्वायर, फिर नाइन के प्लस फोर नाइन के प्लस कितना यहाँ पे फोर्टीन के है ना, तो कितना हो जाएगा हम लोग का ये, हम लोग का हो जाएगा ट्वेंटी थ्री के और ये प्लस नाइन अपॉन में थ्री। देखिए हम लोग का एल एच एस किसके इक्वल आ गया, आर एच एस के इक्वल आ गया। तो हम लोग क्या करेंगे, अब हम लोग अब हम लोग यहाँ पे लिख सकते हैं, हम लोग क्या लिख सकते हैं, हम लोग यहाँ पे लिख देते हैं P of k plus one is true for, sorry true क्या है, ट्रू है। सो यहाँ पे थोड़ा जगह नहीं हो रहा है, यहाँ पे लिखते हैं P of k plus is true ना, यहाँ पे लिख देते हैं so by principle of mathematical induction ना, पी पी एम आई लिख रहे हैं हम लोग। फिर यहाँ पे क्या हो जाएगा पी ऑफ एन, यहाँ पे क्या is true for n belongs to natural ना, नेचुरल नंबर, सभी नेचुरल नंबर के लिए क्या होगा, सही होगा ना, ये हम लोग का आंसर हो जाएगा। सो स्टूडेंट वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.